हेलो गाइस, स्वागत है prem ka rasoi and tips and vlogs में। तो गाइस आज हम बनाएँगे एकदम मार्केट जैसा बिना ओवन का बर्गर बना के तैयार करेंगे, वो भी बहुत कम समय में बन के तैयार होता है। तो ये बर्गर हम फ्राई पैन में बना के तैयार करेंगे। ज़्यादा समय नहीं लगता है बर्गर बनाने में, मात्र 10 मिनट में बन के तैयार होता है। बर्गर हमने सिंपल बना के तैयार किए हैं। इसका टिक्की का रेसिपी कमेंट बॉक्स में जाके देख सकते हैं। इसमें हम कुछ नहीं लगाएँगे, सिर्फ शेजवान चटनी हल्का हल्का लगा के इसको तैयार करेंगे। तो गाइज मार्केट जैसा बर्गर बनाने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा कि वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप लोगों के पास तक पहुँचता रहे। तो चलिए हम इसी के साथ वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। बर्गर बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़ा सा हमने बाउल लेंगे। अब उसी के अंदर हम छोटा बाउल से पानी ऐड करेंगे। साथ ही साथ पानी में ऐड करेंगे एक चम्मच के लगभग ईस्ट। ईस्ट मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के लगभग चीनी। अब हम इसमें साथ ही साथ ऐड करेंगे दो चम्मच के लगभग देसी घी। आप इसके जगह पे रिफाइन ऑयल या बटर कोई भी चीज़ इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये सभी चीज़ को बढ़िया से इस तरह से मिक्स करेंगे। एक से डेढ़ मिनट लगा है इसको मिक्स करते हुए। तो ये देखिए ईस्ट बढ़िया से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे छोटा बाउल से मैदा। एक बात को ध्यान रखना है कि जिस बाउल से हमने पानी ऐड किए हैं उसी बाउल से इसमें हम मैदा नाप के ऐड किए हैं, उससे बढ़िया अंजाद मिल जाता है। उसके बाद कम बेसी पानी होगा तो इसमें बाद में ऐड कर सकते हैं। तो डो को ज़्यादा गीला नहीं करना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं इसी तरह से डो को तैयार करना है। बहुत आसानी से तैयार हो जाता है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है डो को तैयार करने में। तो ये देखिए एकदम लूज तैयार हो गया है। अब इसको हम बढ़िया से सेट कर लेंगे। हल्का सा हाथों में तेल लगाएंगे, उसके बाद डो में सभी जगह मिक्स कर लेंगे।
उसके बाद कोई भी एक नॉर्मल पानी लेंगे और उसी से हम बढ़िया से सभी जगह ढक देंगे इस तरह से। इसमें बिल्कुल हवा नहीं लगना चाहिए। तो पन्नी लगा के इसको इसी का ऊपर हम ढक्कन से ढक देंगे। लगभग एक से डेढ़ घंटा इसी तरह से ढक के छोड़ देंगे सेट होने के लिए। एक से डेढ़ घंटा के लगभग हो गया है, पन्नी हटा के देख लेते हैं कि सेट हुआ है कि नहीं। तो ये देखिए एकदम बढ़िया से डो सेट हो गया है। तो ये देखिए हाथ में बिल्कुल नहीं चपक रहा है। इसी तरह से डो तैयार होना चाहिए। डो बढ़िया से तैयार हो गया है। अब हम गैस पे फ्राई पैन रख देंगे। उसके अंदर हम एक छोटा चम्मच रिफाइन ऑयल ऐड करेंगे। सभी जगह इस तरह से मिला लेंगे। गैस के फ्लेम तेज़ नहीं रखना है। एक बात को ध्यान रखिएगा कि एकदम मीडियम में रखना है। तो जब तक वो फ्राई पैन हल्का हल्का गर्म हो रहा है, हम एक चम्मच के लगभग ऐड कर लेंगे मैदा डो में। उसके बाद हाथों से एक मिनट इस तरह से मिक्स कर लेंगे। एक मिनट के लगभग हो गया है, डो भी बढ़िया से मिक्स हो गया है। अब हल्का हल्का छोटा इस तरह से लोई लेंगे, जैसे रोटी के लोई लेते हैं उसी तरह से लोई लेना है। उसके बाद इस तरह से चिकना करके फ्राई पैन में रख देना है। हल्का हल्का हाथों में सूखा मैदा लगा के इस तरह से हल्का गोल बना लेना है। बनाने में ज़्यादा मेहनत नहीं लगता है, बहुत आसानी से बनके तैयार होता है, क्योंकि बर्गर के डो बहुत लूज होता है। तो इस तरह से बढ़िया से सुंदर बना लेना है। बाकी जितना फ्राई पैन में आता है तीन चार करके इसमें डाल लेना है। डालने के बाद इस तरह से हल्का हल्का प्रेस दे के दोबारा से इसको सुंदर बना लेना है। ज़्यादा गोल नहीं करना है, हल्का सा चापुट ही रखना है। जैसे बर्गर के शेप रहता है सेम उसी तरह से बना लेना है। फ्राई पैन में डालने के बाद दो मिनट के लिए इस तरह से छोड़ देना है। दो मिनट के लगभग हो गया है। तो ये देखिए कितना बढ़िया से फूल गया है। अब इसको हम इस तरह से पलट लेंगे।
बर्गर सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। गैस के फ्लेम कम करके सेकने में लगभग पाँच मिनट लगता है। उसके बाद बढ़िया से सेका जाता है। तो तीन मिनट के लगभग हो गया है। दोबारा इसको हम पलट के ढक देंगे। इससे क्या होता है कि जो अंदर तक रहता है वो बढ़िया से फूल जाता है या पक जाता है। तो ये देखिए लगभग पाँच मिनट हो गया है। बर्गर के कलर भी बढ़िया से चेंज हो गया है। देखिए कितना छोटा छोटा डाले थे, बड़ा फूल के हो गया है, मोटा हो गया है। तो ये देखिए कितना बढ़िया बर्गर बन के तैयार हो गया है। तो बाकी के जो बर्गर बचा है इसी तरह से बना लेना है। तो लीजिए बिना अवन के बाज़ार जैसा बर्गर बन के तैयार हो गया है। तो आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं अगला वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।